Hello friends, welcome to my channel TSP Education Hub. आज का मेरा टॉपिक है use of this, that, these and those. Friends, ये चार ऐसे वर्ड्स हैं जो एक जैसे लगते हैं लेकिन इनका यूज़ बिल्कुल डिफरेंट है। इन्हें अलग अलग सिचुएशंस में यूज़ किया जाता है, तो इसलिए इंग्लिश बोलने के लिए या लिखने के लिए इनका इस्तेमाल आना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए मैंने आज का ये वीडियो बनाया है। आप प्लीज़ ये एंड तक ज़रूर देखिए, तभी आपको इन चारों का इस्तेमाल सही तरीके से क्लियर हो पाएगा। ओके, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो please subscribe to my channel. This और दैट वर्ड का यूज़ हम हमेशा सिंगुलर या एक वचन के लिए करते हैं। मतलब अगर कोई सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट एक है तो उसके लिए दिस या दैट यूज़ करेंगे, और एक से ज़्यादा है, प्लूरल है, बहुवचन में है, तो दीज या दोज का इस्तेमाल करेंगे। याद रखिए, दिस और दीज हमेशा पास की चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है और दैट या दोज दूर की चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसे कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से हम समझ लेते हैं। यहाँ पे दो सेंटेंस हैं। फर्स्ट सेंटेंस है दिस इज़ अ ट्री और दूसरा सेंटेंस है दैट इज़ अ ट्री. यहाँ पे हमने दिस और दैट का इस्तेमाल किया है क्योंकि यहाँ सिर्फ एक वचन का इस्तेमाल हो रहा है, यानी सिंगुलर नाउन का इस्तेमाल हो रहा है, सिर्फ एक ही ट्री है। हिंदी में दिस का अर्थ होता है यह और दैट का अर्थ होता है वह। दिस इज़ अ ट्री मतलब यह एक पेड़ है, दैट इज़ अ ट्री मतलब वह एक पेड़ है। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात समझने वाली यह है कि फर्स्ट सेंटेंस में दिस का इस्तेमाल इसलिए हुआ है क्योंकि पेड़ जो है वो पास है, और दूसरे सेंटेंस में दैट का इस्तेमाल इसलिए हुआ है क्योंकि पेड़ दूर है। तो पास के लिए दिस और दूर के लिए दैट। आगे नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। These are trees, those are trees. यहाँ पे बहुवचन है यानी प्लूरल सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट यूज़ हो रहा है, इसलिए हमने यहाँ पे दीज और दोज का इस्तेमाल किया है। फर्स्ट सेंटेंस में दीज लिखा है क्योंकि पेड़ जो है वो पास है, नियर बाय है, और सेकंड सेंटेंस में दोज का इस्तेमाल किया है क्योंकि पेड़ दूरी पे है, दूर है। दिस या दैट का यूज़ हम काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन्स दोनों के लिए कर सकते हैं। काउंटेबल नाउन्स मतलब जिन चीज़ों को या जिन सामानों को हम गिन सकते हैं, और अनकाउंटेबल नाउन्स मतलब वो नाउन्स जिन्हें हम गिन नहीं सकते, वो सारी चीज़ें जिन्हें गिनना पॉसिबल नहीं होता, जैसे मिल्क, वाटर, करेज, म्यूज़िक।
These और those को यूज़ हम हमेशा काउंटेबल नाउन्स के लिए ही करते हैं, जिन्हें हम गिन सकते हैं, सिर्फ उन्हीं नाउन्स के लिए हम these या those का इस्तेमाल करेंगे। इसे हम examples की मदद से समझ लेते हैं। This is my room. यह मेरा रूम है। रूम को आप काउंट कर सकते हो, हमने this use किया है रूम के लिए। Did you like that music? क्या तुम्हें वह म्यूज़िक पसंद आया? यहाँ पे म्यूज़िक को आप गिन नहीं सकते, हमने that use किया है म्यूज़िक को पॉइंट आउट करने के लिए।
This juice taste very sweet means यह जूस बहुत मीठा है। तो जूस को हम काउंट नहीं कर सकते, इसलिए this use कर रहे हैं। तो मतलब this और that countable और अनकाउंटेबल दोनों के लिए यूज़ होगा। अब आते हैं these और those पे। These या those हमेशा काउंटेबल नाउन्स के लिए यूज़ होगा, मतलब वो नाउन्स जो हम काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं, जैसे trees, books, cars etcetera. We often use this with words describing time and dates like morning, afternoon, evening, week, month, year, etc. मतलब हम टाइम और डेट बताने के लिए भी this word का इस्तेमाल करते हैं, जैसे this morning, this afternoon, this evening, this week, this month, this year, etcetera. Let's take an example for this. I will be busy all this week. मतलब मैं इस पूरे हफ्ते बिजी रहूँगी। We are going to a party this evening. आज शाम हम एक पार्टी में जाने वाले हैं। तो this week और this evening ये समय को दर्शाता है, इसलिए this का इस्तेमाल समय को बताने के लिए भी किया जाता है। फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को this, that, these, those का यूसेज क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करिए। Thanks for watching.